दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Rudyard Kipling की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नोवेल को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है किम। इस वीडियो में मैं आपको इस नोवेल की स्टोरी बताने के साथ साथ इस वीडियो के एंड में यह भी बताऊंगा कि इस नोवेल को लिखा क्यों गया होगा और उस टाइम पर कैसी कंडीशन थी जिस वक्त इस नोवेल को लिखा गया। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। ये कहानी है एक बच्चे की जिसका नाम है किम्बॉल ओहारा, जिसका जन्म हुआ है लाहौर में, जो उस वक्त पंजाब का हिस्सा था लेकिन आज पाकिस्तान में है। अब किम यहाँ पर पैदा तो हुआ, लेकिन ये एक अंग्रेज़ है, एक ब्रिटिशर है, एक अंग्रेज़ का बच्चा, लेकिन पाकिस्तानी बच्चों के साथ खेलता है, उर्दू में बोलता है। कुल मिलाकर ये खुश है पाकिस्तानी होकर। इसकी माँ एक नर्स मेड थी, फादर एक लो रैंकिंग के ऑफिसर थे इंडिया में जो आयरिश रेजिमेंट थी उसमें। लेकिन इसके फादर को एक बहुत बुरी लत थी अफीम की, जो किम के बड़े होते होते उन्हें खा गई। वो गुजर गए और किम हो गया अनाथ। न जाने कैसे कैसे काम करके इसने अपनी ज़िंदगी जी। और जो औरत किम को पाल रही थी वो चाहती थी कि किम यूरोपियन कपड़े पहने, एक यूरोपियन है तो यूरोपियन की तरह रहे। लेकिन किम जिद करके कहता कि मुझे दूसरे बच्चों की तरह रहना है, पाकिस्तानी बच्चों की तरह। किम अपने दोस्तों के साथ बहुत खुश था। तभी एक दिन खेलते खेलते ये अपने दोस्तों के साथ पहुंचा लाहौर के एक लोकल म्यूजियम के बाहर, जिसका नाम था वंडर हाउस। वहां इनको एक आदमी मिला जो कि एक लामा था। उसने इनको बताया कि मैं एक बुद्धिस्ट लामा हूं, तिब्बत से आया हूं और अभी अपनी तीर्थ यात्रा पर निकला हूं। किम उसे म्यूजियम के मालिक के पास लेके गया। उसने म्यूजियम के मालिक को बताया कि मुझे चार होली साइट्स पर जाना है बुद्धिज़्म की। मैंने रास्ते पर अलग अलग टाइप के लोगों को देखा है भगवान बुद्ध भगवान बुद्ध की पूजा करते हुए। दरअसल वो पूजा नहीं करते, वो धोखा देते हैं, फेक स्टैच्यूज बनाए बैठे हैं। मैं एक मकसद पर निकला हूँ कि एक रिवर है, रिवर ऑफ एरोज, वहाँ पर मेरा मकसद पूरा हो जाएगा, मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, मैं जीवन मरण की साइकिल से फ्री हो जाऊँगा, इसलिए मैं बनारस की तरफ जा रहा हूँ। तो उस लामा को खाने पीने के लिए मिल गया, उसने अपने बैग में भर लिया और जाने लगा। किम ने अब लाहौर की गली गली नापी हुई थी, उसने खुद से खाना पीना मांगा लोगों से और इस लामा को दिया। और आखिर में इसके मन में जो इच्छा थी वो इसने सामने रखी कि मुझे अपना चेला बना लो, मुझे आपके साथ चलना है, मुझे अपना चेला बना लो। लामा मान गया और ये दोनों बनारस चलने लगे साथ में। अब क्योंकि किम अनाथ था, इसको रोकने टोकने वाला कोई था नहीं, तो ये लामा के साथ चल दिया और ये अपने दोस्त महबूब अली के पास में लेकर आया लामा को, ताकि वो लोग रात गुजार सके। महबूब अली बोला, भाई तू बनारस तो जा ही रहा है, तो रास्ते में अम्बाला सिटी पड़ेगी, वहाँ पर एक आर्मी के ऑफिसर को मेरा एक मैसेज दे देना। कोई कोड टाइप का बताया था, मैसेज दिया था। महबूब अली को लगा कि ये तो बच्चा है, ऊपर से लामा इसके साथ है, तो किसी को इस पर शक नहीं होगा, कोई इसे पकड़ेगा नहीं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस महबूब अली के बड़े पंगे हैं, तो अच्छा हुआ रात में ही किम वहां से जल्दी से जल्दी निकल गया लामा को लेकर। और ये दोनों रेलवे स्टेशन पर पहुंचे। किम अपने और लामा के लिए एक टिकट खरीदने लगा, दो टिकट खरीदने लगा। तो टिकट देने वाले बाबू ने इसको लूटने की कोशिश की, लेकिन किम बड़ा स्मार्ट था। उसने एक अम्बाला की टिकट कटाई, एक अमृतसर की टिकट कटाई। लामा बड़ा डरा हुआ था क्योंकि रेलवे स्टेशन पर वो पहले आया नहीं था, यहाँ की आवाज़ों से डरा हुआ था और कभी किसी ट्रेन में सफ़र नहीं किया था, और ट्रेन भी भीड़ से भरी हुई थी खचाखच।
इस ट्रेन में सिख थे, जाट थे, एक बैंकर भी था। ट्रेन पूरी भरी हुई थी और वो लोग आपस में बातें कर रहे थे, क्योंकि चुप तो कोई रहता नहीं है ट्रेनों में। फिर ट्रेन पहुंची अमृतसर। वहाँ पर टिकट चेक हुई, टिकट चेकर आया। उसने अमृतसर की टिकट अपने पास रख ली किम ने, और अम्बाला वाली टिकट दे दी लामा को। अम्बाला आगे था और अमृतसर पहुँच चुकी थी। टिकट चेकर ने किम की टिकट चेक की। टिकट चेक की तो कहा कि तुम्हारा स्टेशन आ गया, उतर जाओ। अब वो उतरना नहीं चाह रहा था, आगे जाना चाह रहा था, तो टिकट चेकर ने कहा कि उतरो। अब वहाँ पर लोगों को किम पर दया आ गई और उन्होंने किम को पैसे और खाना दोनों दे दिए और ये अपने आगे की जर्नी करने लगा। मैंने कहा था ना ये स्मार्ट है, लामा के साथ में आगे की जर्नी करने लगा। अब ये लामा ट्रेन में सबको बौद्ध धर्म के बारे में बताने लगा। अब पैसेंजर्स कुछ जानते नहीं थे बौद्ध धर्म के बारे में, बिलीफ्स के बारे में, तो वो लोग इसे पागल समझने लगे। अब ट्रेन में सफ़र करते करते इस लामा को लग रहा था डर, क्योंकि ट्रेन बहुत ही स्पीड से चल रही थी और नीचे से बहुत सारी नदियाँ गुजर गई। इसे ऐसा लगा कि कहीं ये इसकी वाली नदी तो नहीं थी, रिवर ऑफ एरोज, जिस पर इसको मोक्ष की प्राप्ति होगी। अब एक किसान की बीवी भी बैठी थी ट्रेन में। वो लामा की बातों से बड़ा इंप्रेस हुई। उसने कहा कि मेरा घर अम्बाला में ही है, तो आप दोनों मेरे घर चलकर रुकिए। ऑफर दिया किम और लामा को। अब किम और लामा पहुंचे उस किसान के घर पर। किम वहां पहुंचते ही, अम्बाला पहुंचते ही किसी जेम्स बॉन्ड की तरह महबूब अली का मैसेज उस अंग्रेज के पैरों में फेंक दिया। उस अंग्रेज़ ने बदले में उसे पैसे दिए और मैसेज का मतलब ये था कि उनको अपनी फोर्सेस को नॉर्थ की तरफ भेजना है। कि उनको ज़्यादा देर नहीं लगी ये समझने में कि महबूब अली ने इसको जो मैसेज दिया था वो कोई छोटा मोटा मैसेज तो था नहीं, कोई सीरियस न्यूज़ थी, शायद कोई लड़ाई होने वाली है। खैर, उस किसान के घर में रहते रहते किम और लामा मिले एक हिंदू पुजारी से। उस पुजारी ने लामा के बिलीव्स पर बड़ा यकीन किया, बहुत इम्प्रेस हुआ। और किम बहुत स्मार्ट है, मैंने आपको बताया था। रास्ते में कोई भी लामा को परेशान करता था, ये बोलता था ये एक पवित्र आत्मा है और पवित्र आत्मा को सताओगे तो नरक में जाओगे, तो कोई इसको छेड़ता नहीं था लामा को। रास्ते में कोई सांप दिखता है तो किम उसे मारने जाता है, लामा बोलता है कि नहीं, इसे मत मारो, इसे अपनी ज़िंदगी जीने दो, ये इसकी ज़िंदगी है। किम को पता नहीं क्यों ये लामा की बातें बहुत ही अच्छी लगती थी, इसलिए शायद ये इसके साथ में था। लामा हर नदी को चेक करता कि कहीं ये रिवर ऑफ एरो तो नहीं है जहाँ इसे मोक्ष की प्राप्ति होगी। रास्ते में ये दोनों कई जगहों पर रुके और इसने किम ने अपनी कहानियाँ सुनाई लाहौर की। अगले दिन एक सिपाही आया इनके पास में, किम और लामा के पास में, एक ओल्ड सिपाही। उसने जीटी रोड के बारे में इनको बताया कि ये जीटी रोड है, ये सीधा बनारस जाती है। फिर बातें करते करते ये पहुंच गए जीटी रोड पर। उस बड़ी सी रोड पर इन्होंने देखा कि एक आदमी अपने घोड़े को चाबुक से मार रहा था।
लामा को इस घोड़े पर दया आ गई। वो घोड़े को सहलाने लगा। सिपाही ने घोड़े के मालिक पर चिल्लाना शुरू कर दिया कि तुम्हें शर्म नहीं आती, क्यों मार रहे हो इस बेचारे घोड़े को? इसके बाद किम और लामा जीटी रोड पर अपने आगे का सफ़र करने लगे। अब जीटी रोड पर चलते चलते इन दोनों ने बहुत सारी बातें की, बहुत से नज़ारे देखे रास्ते में और बहुत सारे लोगों ने लामा और किम को खाना भी ऑफ़र किया और कहा कि हमारे साथ चलो। कुल मिलाकर किम को बड़ा मज़ा आ रहा था लामा के साथ में सफ़र करने में। चलते चलते एक जगह पर ये पहुँचे, वहाँ इन्होंने एक झंडा सा देखा। किम उस झंडे को देखकर बड़ा एक्साइटेड हुआ और उस झंडे के पास गया तो वहाँ पर इनको एक एंग्लिकन मिनिस्टर मिला और वहाँ उस रेजिमेंट कैंप में और भी दूसरे ऑफिसर्स इसको मिले। पहले पहले तो उस एंग्लिकन मिनिस्टर ने किम को एक चोर बच्चा समझा, लेकिन फिर उसने देखा कि किम के गले में एक छोटा पाउच लटक रहा था। उस पाउच को खोलकर देखा तो उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स थे और वो डॉक्यूमेंट्स किम के फादर के थे। मतलब किम के फादर के बारे में मैंने आपको बताया था, वो आर्मी में थे और इन लोगों ने यही अंदाज़ा लगा लिया कि ये एक ब्रिटिशर बच्चा है, एक ब्रिटिशर का बच्चा है, इसलिए ऐसे भिखारियों की तरह इसको भटकना नहीं चाहिए, एक अच्छी एजुकेशन मिलनी चाहिए। लामा को भी यकीन नहीं हुआ कि अब तक वो एक ब्रिटिश बच्चे के साथ में था, क्योंकि अभी तक ये बच्चा उर्दू बोल रहा था, देसी लग रहा था, कपड़े ऐसे पहन रखे थे। लामा को भी लगा इस बच्चे को एक अच्छी एजुकेशन मिलनी चाहिए क्योंकि ये ब्रिटिशर है। और यहीं इस मोमेंट पर किम और लामा को अलग होना पड़ा। ये मोमेंट बड़ा पेनफुल था जब किम और लामा को दो अच्छे दोस्तों को अलग होना पड़ा, क्योंकि ये काफ़ी अटैच हो चुके थे एक दूसरे से। अब किम क्योंकि एक ब्रिटिशर का बच्चा है तो इन्होंने डिसाइड किया कि किम को स्कूल में पढ़ाया जाएगा, शायद उसे भी सिपाही बनने की ट्रेनिंग दी जाएगी, सोल्जर बनने की, लेकिन किम को सोल्जर नहीं बनना था। उसे नहलाया गया, अच्छे कपड़े पहनाए गए और पूरी सख्ती बरती गई कि किम यहाँ से भाग ना निकले। इसी बीच किम ने वहाँ रहकर एक भविष्यवाणी की कि बहुत जल्द हमारी लड़ाई होने वाली है, लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। और इत्तेफाक से उसी वक्त अगले दिन सुबह एक लेटर मिला इनको कि नॉर्थ की तरफ मार्च करना होगा, लड़ाई होने वाली है। बहुत सारे लोग किम की इस प्रोडिक्शन से, इस टैलेंट से काफ़ी इंप्रेस हुए और कुछ तो टोटली फैसिनेट हो गए इसकी तरफ। अब वो लोग तो नॉर्थ की तरफ जाने लगे, पीछे से किम को औरतों और बच्चों के साथ छोड़ दिया। तब एक टीचर ने किम को स्कूल में डाल दिया, जो इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। अब जो लामा इससे अलग हुआ था दोस्तों, वो इसकी एजुकेशन के लिए हर महीने पैसे भेज रहा था। ये स्कूल में बोर होने लगा, पढ़ना इसे आता नहीं था। वहाँ स्कूल में एक स्वीपर था, एक स्वीपर था स्कूल में काम करने वाला। उसे इसने उर्दू में बोला कि यहाँ कोई ऐसा है जो मेरे लिए एक ख़त लिख सके। स्वीपर हैरान कि एक अंग्रेज़ बच्चा उर्दू कैसे बोल रहा है। आखिर इसने ख़त लिखवाने वाले से ख़त लिखवाया महबूब अली को, और इस लेटर में इसने किम ने महबूब अली को बताया कि इसके साथ क्या-क्या हुआ है। फिर महबूब अली से ये रिक्वेस्ट करने लगा कि प्लीज़ यहाँ से मुझे बचा लो, मुझे रेस्क्यू कर लो। किम को यहाँ पर लामा की चिंता हो रही थी कि वो बेचारा अकेला कैसे रहेगा, उसके खाने के लिए कौन मांगेगा।
मुझे ये स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, मुझे यहाँ से निकलना है। महबूब अली को इसने ख़त में लिखा। महबूब अली आया किम के पास में, लेकिन उसने आकर इसको यहाँ से निकाला नहीं, बल्कि ज्ञान देने लगा कि ये स्कूल तुम्हारे लिए अच्छा है, अभी तुम्हें चीज़ें बहुत ख़राब लग रही है, तुम देखना बहुत जल्दी चीज़ें अच्छी हो जाएगी। महबूब अली ने उसे कुछ पैसे दिए और चला गया। फैसला किया गया कि इस किम को लखनऊ के एक बहुत बड़े, इंडिया के सबसे बेस्ट स्कूल में इसको डाला जाएगा, सेंट जेवियर में। ये एक फिक्शनल स्कूल है, इंडिया का सबसे बड़ा स्कूल। तो ये बात अच्छी थी क्योंकि लखनऊ बनारस से ज़्यादा पास है, तो हो सकता है ये लामा से मिल सके। तो किम राज़ी हो गया लखनऊ के उस बड़े स्कूल में पढ़ने जाने के लिए, ये जानते हुए भी कि वहाँ का एक्सपीरियंस बुरा होगा, लेकिन फिर भी ये लामा से मिलने के लिए एक्साइटेड था। इसने लखनऊ पहुँचने के बाद लामा से मिलने की कोशिश की, लेकिन वो इसे कहीं भी नहीं मिला। ये अपसेट हो गया, लेकिन ये एक नया शहर था जिसे देखकर ये एक्साइटेड भी हो गया। किम के ड्राइवर ने उसे पूरी सिटी घुमाई बग्गी लेकर, और आखिर लामा इससे मिलने आया। ये नए स्कूल में गया। लामा बनारस में था। लामा ने बताया कि मैं अभी बनारस में हूँ और बनारस की कुछ सेक्रेड मैन्यूस्क्रिप्ट्स को पढ़ रहा हूँ ताकि रिवर ऑफ एरो जिसको मैं ढूंढ रहा हूँ उसका पता चल सके। लामा ने कहा कि अभी मेरे जाने का टाइम हो गया, तो किम ने कहा रुक जाओ या फिर मुझे साथ ले चलो। तो लामा बोला कि इसने वादा किया कि मैं तुमसे ज़रूर बहुत जल्दी मिलूँगा। किम को लगा जैसे सेंट जेवियर में वो अकेला हो जाएगा, उसका कोई भी फैमिलियर नहीं है यहाँ पर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसका एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा स्कूल में, क्योंकि स्कूल में काफ़ी हद तक फैमिलियर सा ही लग रहा था, काफ़ी स्टूडेंट्स इसके जैसे ही थे। लेकिन हाँ, गर्मियों की जब छुट्टियाँ आई तो ये ज़रूर बोर होने लगा, क्योंकि बाकी बच्चे तो लौट गए अपने घरों को, लेकिन किम का कोई घर था नहीं, ये सेंट जेवियर में ही रहा। अब इसे एक प्रोस्टिट्यूट मिली, एक वैश्या। उसने इसकी हेल्प की इसका भेस बदलने में। मैं आपको बता दूं, ये भेस बदलने में काफ़ी माहिर है, काफ़ी अच्छा है। ऐसे इसने भेस बदला और सेंट जेवियर से भागने में कामयाब रहा। अब ये खबर फैल गई चारों तरफ कि किम सेंट जेवियर से भाग गया। सबको चिंता होने लगी कि किम आखिर गया कहाँ पर है। किम ने लेटर लिखकर इन लोगों को बता दिया कि मैं वापस आ जाऊँगा, कुछ कुछ टाइम के लिए रेस्ट चाहिए था मुझे, इसलिए भाग गया मैं वहाँ से। लेकिन कुछ महीनों बाद किम महबूब अली को सड़क पर भीख मांगते हुए मिला। महबूब अली जानना चाहता था कि किम सेंट जेवियर से जब भागा तब उसके साथ क्या हुआ जो उसे यहाँ पर अभी भीख मांगनी पड़ रही है। अब महबूब अली को किम रास्तों में भीख मांगता हुआ मिला। उसने किम से पूछा कि तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ जब तुम सेंट जेवियर से भागे थे। उसने सब कुछ बताया। अब महबूब अली और किम दोनों को आखिर समझ में आ ही गया था कि ये अंग्रेज़ों ने किम को एजुकेशन क्यों देनी चाहिए, ये लोग क्यों किम को एजुकेशन दे रहे हैं, बदले में ये किम से कुछ चाहते हैं। मतलब वो किम से चाहते थे कि इसको आर्मी में कोई जॉब दिलवा दी जाए और ये इनके लिए एक जासूस का काम करे। किम भी रेडी था वो जॉब के लिए कि जब तक ये चाहते हैं तब तक मैं सेंट जेवियर में पढ़ूंगा और उस जॉब को पाकर रहूँगा। अब इस बच्चे में, किम में टैलेंट बहुत है और ये साहिब बनने लायक है।
फिर ये महबूब अली के साथ में शिमला भी गया, इसने आर्मी के लिए बहुत अच्छे अच्छे काम भी किए। शिमला में ये अपनी गर्मियाँ बिता रहा था। वहीं शिमला में रहते रहते किम को बहुत सारी जासूसी की स्किल्स सिखाई जाने लगी। लेकिन किम में तो ये चीज़ें नेचुरली थी, वो जासूसी अच्छी खासी नेचुरली कर सकता था। और शिमला में ही रहते रहते महबूब अली और किम की दोस्ती गहरी हो गई और ज़्यादा गहरी हो गई। इसकी फॉर्मल एजुकेशन तो चली रही थी सेंट जेवियर में, और धीरे धीरे किम वो बन भी गया जो अंग्रेज़ इससे चाहते थे, एक जासूस, ब्रिटिश इंडियन सीक्रेट सर्विस का एजेंट किम। एजेंट ऐसा कि इसने अपना भेस भी बदल लिया। और मैं आपको बता दूं, इसमें ये टैलेंट था, जब लोग इससे बात करते थे तो पहचान नहीं पाते थे कि ये एक ब्रिटिश बच्चा है। कमाल की ये स्पीकिंग, मतलब उर्दू बोलता था और कोई भी भाषा बोल लेता था, अच्छे खासे भेस बदल लेता था। और सत्रह साल का होने तक ये इन्हीं लोगों के साथ था। आखिर इतना बड़ा होने पर इसे फ्री कर दिया गया कि अब तुम्हें जो चाहिए वो करो, जाके रियल इंडिया देख लो, ट्रैवल कर लो। तो महबूब अली बोला कि अकेला नहीं, तू बनारस जा अपने पुराने दोस्त के पास में, याद है लामा। अब वो किम बच्चा नहीं था जो कभी हुआ करता था, अब ये सीक्रेट सर्विस का एजेंट था, लेकिन फिर भी लामा के लिए कहीं ना कहीं इसके दिल में अभी भी जगह थी। जिस वक्त ये जासूसी सीख रहा था उस वक्त लामा बनारस की गलियों में भटक रहा था। लामा लगभग इस देश की सारी होली बुद्धिज़्म साइट्स पर जा चुका था, घूम चुका था, लेकिन अभी तक उसे रिवर ऑफ एरो नहीं मिले थे। लामा को भी अभी ये समझ में आ चुका था कि किम की हेल्प के बिना वो रिवर ऑफ एरो को ढूंढ नहीं सकता। लामा को जब ये पता चला कि किम की एजुकेशन पूरी हो चुकी है, ट्रेनिंग ख़त्म हो चुकी है, तो बड़ा एक्साइटेड हो गया अपने पुराने दोस्त किम से मिलने के लिए और रिवर की तलाश में वापस निकलने के लिए। और आखिर वो किम से मिला और ये दोनों वापस निकले रिवर की तलाश में। अब ये रिवर की तलाश कर ही रहे थे कि किम को इन्फॉर्मेशन मिलती है अपने किसी दोस्त से कि नॉर्थ में कुछ राजाओं ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ में गद्दारी करने का कुछ प्लानिंग वगैरह की है। तो उसके दोस्त ने और किम ने सोचा कि हम नॉर्थ की तरफ जाएंगे, लेकिन लामा ने कहा कि मैं तो अपने रिवर ऑफ एरो को ढूंढूंगा, मुझे नॉर्थ की तरफ, मुझे कहीं पे भी नहीं जाना, मुझे सिर्फ अपनी रिवर ऑफ एरो चाहिए। तो इसने कहा, इसने सजेस्ट किया लामा को कि चलो नॉर्थ की तरफ चलते हैं, शायद तुम्हें यहाँ साउथ की तरफ तो तुम पूरा घूम चुके हो, नॉर्थ की तरफ चलते हैं, शायद तुम्हें वहाँ पर वो नदी मिल जाए। तो अब ये लामा तो निकला है साउथ से नॉर्थ रिवर ऑफ एरो की तलाश में, जबकि ये किम और इसका दोस्त बाबू नाम है उसका, ये हिमालय की तरफ निकले हैं उन एजेंट्स को पकड़ने के लिए। तो रास्ते में चलते चलते इनको दो रशियन एजेंट्स मिले।
उनके सामान में इन लोगों को कुछ लेटर्स मिले, जिन लेटर्स में ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट से गद्दारी की बात की गई थी। दूसरी भाषा में कहूँ तो उन दो रशियन एजेंट्स के सामान में इस किम को एक सीक्रेट सर्विस एजेंट के नज़रिए से किम को जैकपॉट लग गया। इसके बाद किम और लामा साउथ की तरफ जाने लगे रिवर की तलाश में कि रिवर तो मिली नहीं। उस वक्त चलते चलते इस बेचारे लामा की तबीयत ख़राब हो गई। रास्ते भर किम ने इसकी सेवा की कि इसकी तबीयत ठीक हो जाए, तबीयत ठीक हो जाए। इसको एक घर में भी लेकर के गया और वहाँ पर जब इसकी तबीयत ठीक हुई तो किम की तबीयत ख़राब हो गई। पूरे रास्ते इसने भी लामा की सेवा की थी, लेटर का बॉक्स हाथ में लिए आ रहा था और जब इसने आराम किया तो 36 घंटों तक ये सोता रहा, इतना थक चुका था। और जब ये जागा तो इसके बिस्तर के नीचे वो रशियन एजेंट्स के पेपर्स रखे हुए थे। तो सबसे पहला सवाल इसने पूछा कि लामा कहाँ पर है। जो लेडीज़ की सेवा कर रही थी उसने बोला कि लामा ठीक है, और वो औरत बोली कि मुझे अपनी माँ की तरह ही समझो। अब क्योंकि तो माँ गुजर चुकी थी, उसको तो कोई भी औरत बोले माँ की तरह समझो तो उसे बड़ा इमोशनल सा फील होता था। अब जो उसकी बेड के नीचे जो पेपर्स रखे हुए थे, रशियन एजेंट्स के पेपर थे, वो थे नहीं। वो कहाँ गए आखिर? वो किम के इसके साथी बाबू ने उन ऑफिसर्स को पहुँचा दिए साउथ में, ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑफिसर्स को, जिससे अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को उन पेपर से काफ़ी हेल्प मिलेगी। और आखिर इसी के साथ लामा को भी अपनी रिवर ऑफ एरो मिल गई यहीं पर, जिसकी वो तलाश कर रहा था। और उस रिवर में स्नान करके लामा को एनलाइटनमेंट भी मिल गई। महबूब अली ने उसको कॉन्ग्रेचुलेट किया, लेकिन इस नोवेल की एंडिंग में किम का क्या हुआ? तो भाई किम का इस पूरी नोवेल में मैं आपको बता दूं एक प्रॉब्लम थी उसके साथ में, आइडेंटिटी क्राइसिस की। उसे आइडेंटिटी क्राइसिस होते रहते थे कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मेरा मकसद क्या है जीने का, जो अब उसे मिल चुका था। उसे समझ में आ गया था कि अब मैं अपनी लाइफ में इतने लोगों से मिल चुका हूँ कि खुद को अकेला समझने की मुझे ज़रूरत नहीं है, मेरा एक बहुत बड़ा परिवार है। दोस्तों नोवेल तो यहीं पर ख़त्म होती है। अब आप ये सोचोगे कि ये क्या स्टोरी थी, इसे लिखने का मकसद क्या था। एक्चुअली दोस्तों ये नोवेल जो है उस वक्त की कहानी बताती है जब रशिया और ब्रिटेन के संबंध खराब थे। ब्रिटेन जब इंडिया पे राज कर रहा था तो उस वक्त सेंट्रल एशिया में इनकी लड़ाई चल रही थी। उस लड़ाई को ग्रेट गेम के नाम से जाना जाता है, द ग्रेट गेम. ये great game second Afghan war के बाद में हुआ था और थर्ड अफगान वॉर से पहले। क्या आप यकीन करोगे कि ये ग्रेट गेम सबसे ज़्यादा इस नोवेल की वजह से फेमस हुआ था? इस नोवेल की कई बार तारीफ़ की गई है। मैं आपको बता दूं इस नोवेल के राइटर जो हैं Rudyard Kipling, उनकी भी कहानी इसका मेन का इस कहानी के मेन कैरेक्टर किम की तरह ही है। वो भी इंडिया में पैदा हुए थे, इंडिया में पले बड़े थे और अपने एक्सपीरियंसेस के हिसाब से उन्होंने इस नोवेल को लिखा। और बाकी नोवेल्स भी लिखी है, जैसे कि द जंगल बुक, मोगली वाली, आपको पता होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये नोवेल कुछ हद तक पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये नोवेल पसंद आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट।